तो प्यारे दोस्तों एक बार नमस्कार, आज का आज की वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज हम जो डिस्कस करेंगे वो रहेगा टेंथ क्लास का टॉपिक जिसे हम बोलते हैं पॉलिनोमियल। देख लेते हैं पॉलिनोमियल कितना इजी है टेंथ क्लास के लिए। बहुत बच्चे बस बहुत इसे क्रिटिकल समझते हैं, बट ये बहुत ईजी है। आज का जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो चलिए देख लेते हैं। देखिए पॉलिनोमियल बेसिकली आप समझ लीजिए कि पॉलिनोमियल्स जो है वेरिएबल्स का कलेक्शन होता है, ठीक है। मान लीजिए कि a combination, a combination of many polynomials, many sorry many variables आएगा भाई, मैनी वेरिएबल्स आएगा, many variables so called of polynomial. Like मान लीजिए मेरे पास वेरिएबल है x और दूसरा है एक्स स्क्वायर, तीसरा है एक्स क्यूब। क्या ये पॉलिनोमियल हैं? यस, ये पॉलिनोमियल हैं, सिंगल वेरिएबल के पॉलिनोमियल हैं। अगर मैं इनका कॉम्बिनेशन कर देता हूँ x plus x square plus x cube, तो इट मीन्स ये भी एक पॉलिनोमियल है। बेसिकली जान लें कि पॉलिनोमियल क्या है। देखिए पॉलिनोमियल आप समझिए ग्रीक वर्ड है एक, जो कि पॉली प्लस नोमियल इनसे मिलकर बना है, ठीक है। पॉली जो है, पॉली मीन्स होता है मैनी और नोमियल मीन्स होता है टर्म। तो एक combination of many term so called of polynomial, it means के वेरिएबल्स के जो मैनी टर्म का कॉम्बिनेशन होगा उसे हम कह सकेंगे पॉलिनोमियल्स। तो बेटा देखो, इसे मैंने इसे मैंने टू टाइप से कन्वर्ट किया। टाइप्स ऑफ पॉलिनोमियल की बात करेंगे तो टू टाइप से कन्वर्ट किया। फर्स्ट अपॉन डिग्री बेस, मैंने इसे डिग्री बेस कन्वर्ट किया, दूसरा इसे किया टर्म बेस। अब सबसे पहली जो डिग्री होती है, सबसे पहली जो डिग्री होती है वो होती है वन, ओके। तो जिस जिन पॉलिनोमियल्स की यानी जिन एक्सप्रेशंस की डिग्री वन रहेगी उनको हम लीनियर कहते हैं। क्या कहते हैं? लीनियर पॉलिनोमियल कहते हैं। देखें जिनकी हाईएस्ट डिग्री यानी जिन पॉलिनोमियल की हाईएस्ट डिग्री वन रहेगी उन्हें हम कहते हैं लीनियर। क्या कहते हैं? लीनियर। जैसे लाइक मान लीजिए आपके पास थ्री एक्स है यहाँ पर, तो एक्स की हाईएस्ट पावर क्या है? वन। अगर मैं यहाँ लिखूं थ्री एक्स स्क्वायर, तो देखिए इसकी हाईएस्ट पावर टू है, इट मीन्स ये लीनियर नहीं है। तो लीनियर कौन होगा? ये जिनकी हाईएस्ट वैल्यू यानी हाईएस्ट डिग्री जो है वन रही होगी वो लीनियर होंगे। ओके, ठीक है। आगे यहाँ सेकंड देखते हैं। सेकंड में क्या है कि जिनकी हाईएस्ट डिग्री टू रही होगी उन्हें कहते हैं बेटा क्वाड्रेटिक। क्या कहते हैं? क्वाड्रेटिक। जिनकी हाईएस्ट डिग्री टू रही होगी उन्हें क्वाड्रेटिक कहते हैं। जैसे लाइक मान लीजिए एक्स स्क्वायर या फोर एक्स स्क्वायर या आप और भी कोई टर्म ले लीजिए एक्स प्लस एक्स स्क्वायर यानी होल एक्सप्रेशन की पावर जो है टू रही होगी, पूरी की पूरी एक्सप्रेशंस की जो पावर टू रही होगी तो उसे क्वाड्रेटिक कहेंगे। यदि अगर पूरी एक्सप्रेशंस की पावर थ्री रही होगी यानी कि हाईएस्ट वैल्यू ऑफ पॉलिनोमियल जो होगी थ्री, तो उसे हम कहेंगे क्यूबिक। क्या कहेंगे? क्यूबिक। यानी कि अगर हमारी हाईएस्ट डिग्री थ्री मिल रही होगी तो उसे हम कहेंगे क्यूबिक। ओके, इसे कहेंगे क्यूबिक पॉलिनोमियल। इसमें क्या होगा कि x की जो हाईएस्ट वैल्यू होगी वो थ्री होगी, किसी भी एक्सप्रेशन की हाईएस्ट वैल्यू थ्री होगी तो भी वो आपको जो है क्या होगा, क्यूबिक होगा। यहाँ टर्म को देख लेते हैं, सिंपली इसी तरीके से टर्म की बात करेंगे। टर्म में यदि फर्स्ट टर्म है तो मोनोमियल होगा। क्या होगा? मोनोमियल। यदि अगर फर्स्ट टर्म है तो। टू टर्म है तो बाइनोमियल होगा। क्या होगा? बाइनोमियल होगा। अगर थ्री टर्म है तो आपका होगा ट्राइनोमियल। ओके, ट्राइनोमियल होगा। अब ये थ्री टू वन ये तो देखिए इसके एग्जाम्पल की बात कर लेता हूं। तो देखें यहां पर वन टर्म, टर्म जब चेंज होता है पूरी एक्सप्रेशन में, टर्म जो चेंज होता है पूरी एक्सप्रेशन में, तो वो क्या होता है कि आप समझिए पूरा टर्म जब चेंज होता है वो होता है प्लस या माइनस पर। यहाँ प्लस है, इट मीन्स यहाँ पर आपका जो है टर्म बदल जाएगा। यदि अगर टर्म बदल रहा है तो वहां से टर्म काउंट किए जाएंगे। तो इस पूरी एक्सप्रेशन में टू टर्म है, कौन से है? टू टर्म। तो टर्म के बेस पर ये क्या हो गया? बाइनोमियल होगा टर्म के बेस पर। अगर मान लीजिए मैंने कहा थ्री एक्स, आप इस थ्री एक्स को बताइए तो ये मोनोमियल होगा बेटा, क्योंकि इसमें सिंगल टर्म है। अगर मैं यहां पर लिख देता हूं three x plus two y plus four x square, तो इसमें कितने टर्म है? थ्री टर्म है। तो टर्म के बेस पर ये जो होगा ट्राइनोमियल, यानी कि आप देख पा रहे होंगे जिनमें टर्म थ्री होंगे वो ट्राइनोमियल होंगे, जिनमें टर्म टू होंगे वो होंगे बाइनोमियल, जिनमें टर्म सिंगल होगा वो होगा मोनोमियल। यहाँ डिग्री जिनमें वन रही होगी हाईएस्ट, यानी किसी एक्सप्रेशन की हाईएस्ट डिग्री जो है वन रही होगी वो होगा लीनियर, यदि टू रही होगी तो वो रहा होगा क्वाड्रेटिक, और जिसकी थ्री है वो होगा क्यूबिक। तो ये है पॉलिनोमियल। दो टाइप से हम इसे डिवाइड करते हैं, डिग्री और टर्म के बेस पर। डिग्री में वन टू थ्री और टर्म में भी वन टू थ्री। डिग्री वन तो लीनियर, डिग्री टू तो क्वाड्रेटिक, डिग्री थ्री तो क्यूबिक। टर्म वन तो monomial, term two binomial, term three trinomial. Okay, तो ये थे टर्म।
अब हम देख लेते हैं ग्राफ ऑफ पॉलिनोमियल। देखिए बेटा, ग्राफ ऑफ पॉलिनोमियल की जब बात करूं तो मैं यहाँ जब भी पॉलिनोमियल आपको कोई एक, मान लीजिए कि मैंने एक पॉलिनोमियल ले लिया, ये मेरे पास एक पॉलिनोमियल है, या मैं यहाँ पर फोर ले लेता हूँ, यहाँ पर फोर ले लेता हूँ, तो देखें टू एक्स प्लस फोर, मेरे पास एक ये पॉलिनोमियल है और मैंने इसे मान लिया पी एक्स, क्या मान लिया, पॉलिनोमियल ऑफ एक्स मान लिया मैंने, ये पॉलिनोमियल ऑफ एक्स, एक्स के टर्मों में ये पॉलिनोमियल है। बेटा एक चीज विशेष ध्यान रखेंगे कि पॉलिनोमियल की कभी भी, कभी भी वैल्यू नेगेटिव नहीं होती, पॉलिनोमियल की हमेशा वैल्यू जो होती है वो पॉजिटिव होती है और वन से बड़ी होती है, जीरो भी होती है, वन भी होती है और वन से बड़ी भी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी जो हाईएस्ट डिग्री है वन है, तो ये पॉलिनोमियल हो गया लीनियर। कौन सा हो गया, लीनियर हो गया। <clears throat> ओके, अब हम देखते हैं ग्राफ ऑफ पॉलिनोमियल। तो ग्राफ कैसे रिप्रेजेंट करेंगे इसका देख लेते हैं। मान लीजिए मैंने इसको पी एक्स को थोड़ी देर के लिए कह दिया कि ये जो है y है, क्या है, y है, टू एक्स प्लस फोर होगा। ओके, तो मैं यहां पर क्या करने वाला हूं, पुट करने वाला हूं। एक बार x की जगह मैंने पुट किया x equal to one put कर दिया, क्या पुट कर दिया, x equal to one put कर दिया, x equal to one put कर दिया। तो देखें जब मैं y की वैल्यू निकालूंगा यहां से तो मुझे मिलेगी सिक्स, क्या मिलेगी, सिक्स मिलेगी। अगर मैं x is equal to two put करता हूं तो मुझे y की वैल्यू जो मिलने वाली है, टू पुट किया तो फोर एट मिलेगा, y की वैल्यू क्या मिलेगी, एट मिलेगी। तो इस तरीके से आप यहां पर देखें x की वैल्यू यदि आप थ्री पुट करेंगे, x की वैल्यू आप थ्री पुट करेंगे, x इक्वल टू आपने थ्री पुट किया तो y की वैल्यू जो मिलेगी सिक्स टेन मिलेगी, यहां पर क्या मिलेगी, टेन। ओके, तो अब मैं इसको ग्राफ में कन्वर्ट करूंगा। तो ग्राफ में कन्वर्ट करने के लिए आप ये समझिए कि ये एक्स एक्सिस वाली लाइन, ये आपकी वाई एक्सिस वाली लाइन। ओके, एक्स एक्सिस यानी कि x positive and x negative, इधर y positive and y negative, ये होगा। तो देखें यहां पर है एक्स वन पर y की वैल्यू क्या है, सिक्स है, तो एक्स वन पर, तो एक्स वन यहां रिप्रेजेंट होगा और y सिक्स। मान लीजिए यहां पर one two three four five and six, तो ये इस जगह पर आएगा, यानी ये पॉइंट जो होगा वो होगा वन कॉमा सिक्स का। ओके, यदि अगर हम देखें टू पर एट होगा तो टू यहां पर होगा तो एट यहां रहा होगा, सिंपल ऊपर जाएगा और मैं इसे आगे कर देता हूं तो एट यहां आएगा, टू टर्म और हो जाएंगे तो ये यहां पर मैच कर जाएगा, तो यहां पर होगा two comma eight and three comma ten, तो थ्री कॉमा टेन इस तरीके से रहा होगा, थ्री कॉमा टेन रहा होगा इस तरीके से। तो जो ये ग्राफ जो रिप्रेजेंट करेगा वो इस तरीके से लाइनों को रिप्रेजेंट करेगा। ओके बेटा, इस तरीके से करेगा। तो जो एक्स एक्सिस पर टच होगी लाइन, जो एक्स एक्सिस पर टच होगी वही इस पॉलिनोमियल के जीरो होंगे, वही इस पॉलिनोमियल के जीरो होंगे। यानी कि जितनी बार एक्स एक्सिस की लाइन पर ये वैल्यू को टच करेगा वही जीरो होंगे। किसके? इस पॉलिनोमियल के। तो लीनियर की जब बात कर रहे हैं तो हमेशा लीनियर पॉलिनोमियल का जीरो जो होगा वो जीरो होगा वन। क्या होगा बेटा? वन, यानी कि एक ही जीरो होगा जो लीनियर का, लीनियर पॉलिनोमियल का होगा। ओके बेटा, तो इस तरीके से हम इनके जीरोस को देख सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो नेक्स्ट हम इस ग्राफ को देख लेते हैं, इन ग्राफों को देख लेते हैं और बताते हैं ये फर्स्ट एक्सरसाइज है। फर्स्ट एक्सरसाइज है एनसीईआरटी की, और इस एनसीईआरटी की एक्सरसाइज में आपको बता दूं मैं कि किस तरीके से इसमें जीरो फाइंड आउट करने हैं। देखिए क्वेश्चन है the graph of y is equal to p x are the given of figure below for the some polynomial p x, find the number of zeros of p x, यानी कि ईच केसेस, यानी इन केसों में हमें जीरोस इनके काउंट करके बताने हैं कि कितने जीरोस होंगे। ओके, तो मैं यहां से इसको देख लेता हूं एक बार। देखिए जब मैं यहां पर बात कर रहा हूं तो देखो यहां एक्स एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस पर कोई भी कट नहीं है, यहां पर है ये वाई एक्सिस पर, तो इसका जो जीरो होगा वो जीरो होगा जीरो, यानी कि इसका कोई भी जीरो नहीं होगा। ओके, यहां मैं देख पा रहा हूं एक्स एक्सिस पर, एक्स एक्सिस पर वन है तो इसका आंसर होगा वन, इसका आंसर होगा वन। यहां पर एक्स एक्सिस पर वन टू एंड थ्री, तो इसका आंसर होगा थ्री। ओके, यहां पर देखिए यहां पर है वन एंड टू, तो इसका आंसर होगा टू, इसके टू जीरो होंगे, इसका जीरो होगा, इसका वन और इसके थ्री। यहां पर देखेंगे एक्स एक्सिस पर वन टू थ्री एंड फोर, तो इसके जीरो होंगे फोर। ओके, यहां पर देखेंगे one one two three four five, तो देखिए बेटा पर यहां इसने लाइन को टच करा है केवल, इसको फुल क्रॉस नहीं किया, तो यहां पर वन टू थ्री होंगे, इसके क्या होंगे, थ्री होंगे। अगर फुल क्रॉस करता तो इसके, अ, टर्म जो है इंटरसेक्ट करने पर टू टाइम्स में इसको कन्वर्ट कर दिया जाता और दो पार्ट में इसको ब्रेक कर दिया जाता, तो ये अलग-अलग जीरोस बन जाते, बट यहाँ पर सिंगल होंगे। तो ये इनके जीरोस हैं और आप भी इसे बता सकते हैं। मैं अभी यहाँ पर एक ग्राफ ड्रॉ कर रहा हूँ और इस ग्राफ ड्रॉ करने के साथ-साथ आप मुझे बताएंगे कि इसके कितने जीरोस होने जा रहे हैं। चलिए ये बताइए मुझे कि इसके कितने जीरो होंगे, बताइए, बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि इसके कितने जीरो होने वाले हैं। अभी मैं नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेता हूं। देखिए नेक्स्ट है relation of the polynomial. Relation of the polynomial को पढ़ने से पहले आप समझिए कि हम रिलेशन ऑफ द पॉलिनोमियल पढ़ते हैं क्वाड्रेटिक का, यानी कि आप क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का आप रिलेशन ऑफ जीरो पढ़ेंगे। किसका पढ़ेंगे? क्वाड्रेटिक का। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का आप पढ़ेंगे रिलेशन ऑफ जीरो। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कौन से होते हैं? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल वो होते हैं जिनकी हाईएस्ट डिग्री टू रही हो। क्या रही हो? टू रही हो। लाइक that मान लीजिए कि a x square plus b x plus c, ये मेरे पास एक इक्वेशन है जो कि डेमो इक्वेशन है।
या स्टैंडर्ड भी कह सकते हैं, और ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की है, ठीक है ना बेटा। तो यहाँ पर इनकी जगह पर ए की जगह पर बी की जगह पर सी की जगह पर कोई भी वैल्यू हो सकती है, और इसको हम कहते हैं कॉफिशियंट कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? कॉफिशियंट कहते हैं, इन्हें कहते हैं कॉफिशियंट। कॉफिशियंट कोई भी हो सकते हैं, डोंट माइंड के ए बी सी हो, बट हम इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में ले लेते हैं, तो इनकी कंपैरिजन कराते हैं तो हमें यहाँ पर ए बी सी की वैल्यू मिलती है। तो बेटा इसमें दो चीज़ें होती हैं, दो चीज़ें होती हैं। फर्स्ट जो होता है, फर्स्ट जो होता है वो होता है सम ऑफ जीरो। क्या होता है? सम ऑफ जीरोज। दूसरा होता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, दूसरा होता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। दो चीजें होती हैं। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोज और sum of zeros, sum of zero होता है माइनस का बी अपॉन ए, और प्रोडक्ट ऑफ जीरो होता है C upon A, C upon A. मान लीजिए कि अगर मेरे पास कोई इस तरीके की कोई एक पॉलिनोमियल दे रखी है और मुझे क्या बताना है, सम ऑफ जीरो बताना है, तो मैं उसकी कंपैरिजन करा के इस इक्वेशन से यहां से बी अपॉन ए लिख लूंगा, तो वो होगा मेरे पास सम ऑफ जीरो। ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ जीरो की बात आएगी तो product of zero C upon A होगा। लाइक that मान लीजिए कि मैंने यहाँ एक डेमो इक्वेशन लिख लिया अपनी तरफ से कोई भी, ये मैंने लिखा, ओके। अब मैंने कहा आपसे कि इसका सम ऑफ जीरो बताइए, तो आपको करना ही है, सबसे पहले कंपेयरिंग कराना है। कंपेयरिंग कराना है किससे, A x square plus B x plus C से। ठीक है बेटा, तो देखो कॉफिशिएंट जो जिसका कॉफिशिएंट है उसके इक्वल में वो वैल्यू आएगी। एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट यहाँ पर थ्री है तो ए का इज इक्वल टू थ्री हो गया, okay, A is equal to three हो गया। अगर मैं यहाँ पर ए इक्वल टू थ्री, यहां पर देखो बी एक्स का कोफिशिएंट क्या है, बी, यहां एक्स का कोफिशिएंट फोर, तो b is equal to four हो गया, सी इज इक्वल टू यहां पर टू मिला। अब हम यहां देखेंगे इस इक्वेशन का सम ऑफ जीरो निकालेंगे। सम ऑफ जीरो जब निकालेंगे तो यहां माइनस का बी, तो फोर के आगे आप माइनस लगाएंगे तो बी की वैल्यू फोर हो जाएगी। ए अपॉन में ए तो थ्री, तो माइनस का फोर अपॉन थ्री इस इक्वेशन का सम ऑफ जीरो हो गया, यानी कि जो इसके जीरो आने वाले हैं उनका अगर हम सम निकालेंगे तो वो आपको मिलेगा क्या, माइनस का फोर अपॉन थ्री। अगर हम यहाँ पर प्रोडक्ट निकालें तो प्रोडक्ट निकालने के लिए क्या होगा, सी अपॉन ए, तो सी है हमारा टू और ए है हमारे पास थ्री, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोज मिलेगा आपको टू अपॉन थ्री। ओके, तो इस तरीके से आप इन्हें कर सकते हैं, यानी कि प्रोडक्ट ऑफ जीरो और सम ऑफ जीरो बहुत ईजी तरीके से निकाल सकते हैं। करना ये होगा, सबसे पहले जो आपको इक्वेशन दी होंगी उनका कंपैरिजन कराएंगे डेमो इक्वेशन से यानी स्टैंडर्ड इक्वेशन से एक, और वहां से निकालेंगे ए बी सी की वैल्यू, और उन ए बी सी की वैल्यूज को पुट करेंगे सम ऑफ जीरो में और प्रोडक्ट ऑफ जीरो में। ओके, चलिए चलते हैं नेक्स्ट।
देखें यहाँ पर आपको find the zero of the polynomial, यानी कि हमें polynomial का जीरो फाइंड आउट करना है and the verify the relationship, यानी कि उनकी वेरीफाई करनी है रिलेशनशिप, जीरोस की रिलेशनशिप को वेरीफाई करना है। तो देख लेता हूं मैं यहाँ, यहाँ पर एक आपको polynomial दिया है, पहला फर्स्ट polynomial है x square minus two x minus eight, ये polynomial है। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसे फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व करना है, यानी कि फैक्टराइजेशन मेथड होता है जो आपको नाइन्थ में इजी तरीके से सिखाया जाता है। समझिए यहाँ पर फैक्टराइजेशन मेथड को किस तरीके से किया जाता है, मैं एक बार रिपीट कर दे रहा हूं, समझ लीजिएगा, बहुत ही अच्छे तरीके से इसे समझाने जा रहा हूं। करना यह होता है, सबसे लास्ट टर्म का उठाकर आप फर्स्ट टर्म से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से। तो एट का मल्टीप्लाई किया वन से तो एट आएगा, जो साइन होता है उस साइन को यहां लिखिए और इसके आगे वाला जो नंबर है वो यहां लिखिए टू। अब आप टू नंबर ऐसे फाइंड आउट करिए, टू नंबर ऐसे फाइंड आउट करिए जिनका मल्टीप्लाई करने पर आपको एट मिले और माइनस करने पर, माइनस करने पर टू मिले। क्या मिले? टू नंबर ऐसे फाइंड आउट करिए जिनका मल्टीप्लाई करने पर तो आपको एट मिले और माइनस करने पर आपको क्या मिले, टू मिले। तो वो नंबर होंगे फोर टू जा एट, यानी कि दोनों का मल्टीप्लाई अगर मैं करता हूं तो मुझे एट मिलेगा और फोर से अगर मैं टू को माइनस करता हूं तो मुझे टू मिलेगा। तो देखें मैं करने क्या वाला हूं कि फोर इंटू टू मुझे मिले और फोर माइनस टू, यानी कि ये मुझे मेरे फैक्टर मुझे मिल चुके हैं। तो मैं क्या करने जा रहा हूं, यहां पर एक्स स्क्वायर की जगह पर, यहां पर इस टू की जगह पर फोर माइनस टू नोट करूंगा और एक्स पूरी इक्वेशन को इसी तरीके से लिख दूंगा। फिर मैं क्या करने जा रहा हूं, ब्रैकेट को ओपन करूंगा तो फोर इस तरीके से हो जाएगा, माइनस का मल्टीप्लाई माइनस से तो plus two x minus eight हो जाएगा। ओके, तो मैं इसे इरेज कर देता हूं, ये रफ वर्क है। ओके, यहां हम क्या करेंगे कि इन दोनों से कॉमन लेंगे। इन दोनों से हमने जब कॉमन लिया तो यहां से कॉमन लिया x, यहां मिलेगा x minus फोर और यहां प्लस टू कॉमन लिया, यहां मिलेगा x माइनस फोर। ओके, एक ब्रैकेट में लिखेंगे x प्लस टू को, दूसरे ब्रैकेट में लिखेंगे x माइनस फोर को। बेटा एक चीज ध्यान रखेंगे, एक चीज क्या ध्यान रखेंगे कि जब भी आप देखेंगे यहां पर अगर इन दोनों ब्रैकेट्स में वैल्यू आपका सेम आता है, इन दोनों ब्रैकेट्स में वैल्यू आपका सेम आता है तो ही क्वेश्चन आपका सही है, अदरवाइज आपका क्वेश्चन गलत है। इन दोनों ब्रैकेट्स के अंदर आपका क्वेश्चन, अ, वैल्यू जो है सेम होना चाहिए, तभी आपका क्वेश्चन राइट होगा, अदरवाइज रॉन्ग। ओके, अब यहां से आगे करना क्या है, यहां से आगे करना यह है कि इस वैल्यू को जीरो के इक्वल रख लेंगे तो यहां से हमें x की वैल्यू मिल जाएगी, एंड s को भी हम जीरो के इक्वल रख लेंगे तो यहां पर भी x की वैल्यू मिलेगी। x की वैल्यू मिली हमें, एक तो मिलेगा प्लस का फोर, दूसरा यहां से मिलेगा x की वैल्यू माइनस का टू। तो ये दोनों वैल्यू हमें x की मिली। तो जो दो वैल्यू हमें x की मिली है तो आप बड़ा ध्यान रखेंगे कि जो भी क्वाड्रेटिक होगा, क्वाड्रेटिक polynomial होगा, उसके टू रूट्स मिलेंगे। तो पहला रूट ये रहा, दूसरा रूट ये रहा, यानी रूट यानी कि जीरोस।
तो पॉलिनोमियल क्वाड्रेटिक है तो उसके टू जीरोस मिलेंगे, क्यूबिक है तो उसके थ्री जीरोस मिलेंगे, यानी कि जिसकी जितनी पावर होगी उसके उतने ही जीरोस आपको मिलने वाले हैं। तो देखें यहाँ पर हमें इसके टू जीरोस मिले। अब बेसिकली आप देखेंगे इनका सम ऑफ जीरो आप देखें यहाँ पर निकालकर, सम ऑफ जीरो आप जब निकालेंगे, क्या निकालेंगे, सम ऑफ जीरो, तो आपको मिलेगा क्या, sum of zero four minus sorry plus minus का टू, तो यानी कि फोर माइनस टू और यहाँ मिलेगा टू, क्या मिलेगा, टू मिलेगा। यानी कि अगर मैं इनके सम की बात कर रहा हूं तो मुझे, अ, क्या मिल रहा है, टू। और प्रोडक्ट की बात कर रहा हूं, प्रोडक्ट ऑफ जीरो की बात करेंगे तो क्या मिलेगा, दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर इंटू माइनस टू यानी कि माइनस का एट, यही वैल्यू मिल रहा है। बट बेटा अब ये तो रहा हमारा सिंपल फैक्टराइजेशन मेथड से हमने सॉल्व किया है, बट अब हम इसे डायरेक्टली करने वाले हैं रिलेशन ऑफ रूट से। तो रिलेशन ऑफ रूट क्या होता है, सबसे पहला वर्क आप इसको लिखेंगे यहां पर, इसको लिखेंगे यहां पर x square, x square minus two x minus eight, और कंपैरिजन करा देंगे स्टैंडर्ड फॉर्म से। स्टैंडर्ड फॉर्म होती है a x square plus b x plus c, तो ए की वैल्यू जो मिलेगी वन, बी की वैल्यू जो मिलेगी माइनस टू, सी की वैल्यू जो मिलेगी माइनस का एट, और हम लगा देंगे फॉर्मूले sum of zero and product of zero. तो sum of zero S O, Z लिख देता हूं, sum of zero, sum of zero होता है माइनस का बी अपॉन ए, तो माइनस का बी अपॉन ए, तो हमारे पास माइनस का बी है टू, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, प्लस का टू, ओके, प्लस का टू अपॉन ए यानी कि वन, तो हमें यहाँ क्या मिला, प्लस का टू मिला। यानी कि आप देख रहे होंगे सम ऑफ जीरो आपका प्लस का टू, तो यहाँ पर भी हमारा सम ऑफ जीरो प्लस का टू था, यानी कि दोनों ही सेम आ गए। ओके, अभी हम देखेंगे यहाँ पर प्रोडक्ट ऑफ जीरो, अभी हम देखेंगे product of zero, product of zero में क्या होगा, सी अपॉन ए, क्या होगा, सी अपॉन ए। तो सी हमारे पास क्या है, माइनस का एट, क्या है, माइनस का एट और वन, तो आंसर आया माइनस का एट, तो माइनस का एट आ गया। तो इस तरीके से हम इनके जो है इनको निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पर सम ऑफ जीरो क्या था, टू, तो ये रहा टू। प्रोडक्ट ऑफ जीरो क्या था, माइनस का टू, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो माइनस का टू। ये तो रहा फॉर्मूला बेस, यानी कि स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपैरिजन करके मैंने इनके रिलेशनशिप को निकाला, ये फैक्टराइजेशन मेथड से निकाला था। तो आप ऐसे पूरे क्वेश्चंस को फैक्टराइजेशन और, अ, जो है रिलेशनशिप वाले फॉर्मूले से कर सकते हैं। अभी हम इसे क्वेश्चन को देख लेते हैं। ये क्वेश्चन भी उसी का है, sum of zero and product of zero का है। अब सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो में सिर्फ और सिर्फ एक डिफरेंस होता है, देख लेते हैं। देखें If alpha and beta are the zeros of quadratic polynomial, यानी कि ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है और इसके जीरोस जो हैं वो हैं अल्फा एंड बीटा। क्या है? अल्फा एंड बीटा है, यानी कि ये एक आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है और इसके जो जीरोस हैं वो हैं alpha and beta. Find the value of one upon alpha plus one upon beta minus two alpha beta. Okay, तो देखें बेटा जो हमें दिया है, यहाँ दिया है one upon alpha plus one upon beta और माइनस का टू अल्फा बीटा, यानी कि हमें इसकी वैल्यू बतानी है। ओके, इसकी वैल्यू बतानी है। तो देखें सबसे पहला काम आप इसका एलसीएम ले लीजिए। जब आप एलसीएम लेंगे तो अल्फा बीटा यहाँ मिलेगा, यहाँ मिलेगा बीटा प्लस यहाँ मिलेगा alpha minus two alpha beta. Okay, ये मिल जाएगा आपको। जब इस तरीके की कंडीशन आपको मिलेगी, जब आपको इस तरीके की कंडीशन मिलेगी तो आपको करना यह है कि इस इक्वेशन से, इस पॉलिनोमियल से इनकी वैल्यू निकालकर यहाँ पुट कर देना है। देखिए बेटा, जब इसने कहा कि यहाँ पर इसके जो जीरोज हैं, एक तो अल्फा है और दूसरा है बीटा, ठीक है, तो सिंपल सी बात यह है कि alpha and beta sum of होगा, sum of zeros and product of zeros जो होगा वो होगा अल्फा बीटा। क्या होगा? अल्फा बीटा। ये दोनों वैल्यू जो होंगी, एक तो product of product of zeros हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा सम ऑफ जीरोस। तो हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर कि सबसे पहले इसकी कंपैरिजन कराएंगे। कंपैरिजन कराएंगे किससे? A x square plus b x plus c से इसकी कंपैरिजन कराएंगे। तो ए इज इक्वल टू जो मिलेगा हमें मिलेगा one, b is equal to जो मिलेगा माइनस फाइव और सी इज इक्वल टू मिलेगा फोर। तो सम ऑफ जीरो यानी कि अल्फा प्लस बीटा की जो वैल्यू मिलेगी माइनस का बी अपॉन ए, यानी कि माइनस का बी तो माइनस का फाइव है यहाँ पर अपॉन ए यानी कि वन, तो ये आपका प्लस का फाइव हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्लस का फाइव हो जाएगा। ओके, तो मैं यहाँ नोट करूंगा प्लस का फाइव। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरो की बात करूंगा तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो होता है सी अपॉन ए, तो सी अपॉन ए में आप देखेंगे यहाँ पर फोर अपॉन वन, तो यानी कि आंसर होगा फोर। तो ये तो रहा प्रोडक्ट ऑफ जीरो, ये रहा आपका सम ऑफ जीरो। तो इसमें रख लेंगे, पहला है alpha beta, alpha plus beta यानी कि sum of zero, sum of zero हो गया फाइव और प्रोडक्ट ऑफ जीरो है हमारा फोर, तो यहाँ पुट करेंगे four minus two into product of zero four. अब मैंने इसे सॉल्व किया तो five upon four minus eight. Okay बेटा, यहां पर देखेंगे कि जब आप इसे इस तरीके से कर लेंगे तो यहां पर एलसीएम लेकर जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये मिलेगा five minus thirty two upon four. और जब मैंने इसे माइनस कर दिया, जब मैं इसे माइनस करूंगा तो आपको मिलेगा ट्वेंटी सेवन माइनस का upon four, that is answer, that is answer. यानी इस पूरे की वैल्यू की, इस पूरे जो हमें दे रखा है क्वेश्चन में, इसकी वैल्यू जो है हमें क्या मिलेगी, माइनस का twenty seven upon four. Okay, इस तरीके से आप इसे निकाल सकते हैं। बहुत ही इजी है। सबसे पहले आपको करना यह है कि इसकी कंपैरिजन कराकर अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा की वैल्यू निकाल लीजिए, और फिर इस जो हमें गिवन है, जो हमें सॉर्ट आउट करना है, उसकी वैल्यू निकाल कर उसे सॉल्व कर लीजिए, है ना। सॉल्व करने के बाद उसमें अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा की वैल्यू रख दीजिएगा। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट और है, नेक्स्ट आप देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन इसी तरीके का है। If alpha and beta are the zeros of quadratic polynomial py 5y square minus 7y plus 1, find the value of alpha 1 upon alpha plus 1 upon beta. तो देखें बेटा, 1 upon alpha, 1 upon alpha plus 1 upon beta, it means ये है कि beta plus alpha upon alpha beta, यानी मैं जब इसे एलसीएम लेकर सॉल्व करूंगा तो मुझे ये वैल्यू मिलेगी, और जब ये वैल्यू मिलेगी तो मैं यहाँ पर एक, एक, एक छोटा सा वर्क करूंगा कि जो हमारा जो पॉलिनोमियल है, जो हमारा पॉलिनोमियल है उसको मैं कंपैरिजन कराऊंगा a x square plus b x plus c से, और ए इज इक्वल टू जो मिलेगा मुझे फाइव, बी इज इक्वल टू जो मिलेगा माइनस सेवन और सी इज इक्वल टू मिलेगा वन। तो यहाँ से अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू जो मिलेगी माइनस का बी अपॉन ए, तो माइनस ऑलरेडी है, माइनस सेवन है अपॉन ए, ए की वैल्यू फाइव, तो मुझे मिला seven upon five. Okay, alpha beta की वैल्यू मैं देखूंगा तो सी अपॉन ए, तो सी हमारा क्या है, सी अपॉन ए, सी है हमारा वन, सी है हमारा वन और ए है हमारे पास फाइव। तो अल्फा बीटा की जो वैल्यू है वो है वन अपॉन फाइव और अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू है सेवन अपॉन फाइव। मैं यहाँ पुट कर दूंगा, यहाँ जब मैं पुट करूंगा इसे, यहाँ जब मैं पुट करूंगा तो सेवन अपॉन फाइव अपॉन यहाँ पर है वन अपॉन फाइव, क्या होगा वन अपॉन फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल आउट, यानी कि आपका आंसर आया सेवन। क्या आया आंसर? आया आपका सेवन, आपका आंसर आ गया सेवन। इस तरीके से आप इसे कर सकते हैं।